हेलो फ्रेंड्स, देसी रसोई में आपका स्वागत है। मैं हूँ स्वीटी और मैं आज आपको बहुत ही झटपट एक मीठी रेसिपी बनाने जा रही हूँ, जिसे बिहार में लोग ज़्यादा बनाकर खाते हैं, रेवड़ी के नाम से भी उसे बोलते हैं। बट मैदे से मैं बहुत ही झटपट बनाऊंगी और सिर्फ 3 चीज़ों से वो आप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने ये मैदा लिया है 1 कटोरी और ये घी लिया है हमने इसमें 3 चम्मच। तो सबसे पहले हम, और ये हमने 1 कटोरी चीनी लिया है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने आटे में ये घी ऐड करना है और इसमें हम करीबन 2 से 3 चम्मच घी चीनी ऐड करेंगे। मैं अपने अंदाज से ले रही हूँ, आप जैसे कि मैंने बताया 2 से 3 चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है बट बहुत ही टेस्टी है। आप इसे घर में ट्राई जरूर करें, बच्चों को ये बहुत अच्छा लगता है। तो हमने ये डाल दिया। अब इसमें हम पानी डालेंगे और हल्के हाथों से इसे इसकी डो तैयार करें। पानी हम हल्के हल्के यूज करते जाएंगे, बहुत ही हल्के हल्के हम पानी यूज करते हुए आटे को मलते हुए एक सॉफ्ट डो तैयार करनी है। डो उसी तरह का होना चाहिए, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा सॉफ्ट, नॉर्मल होनी चाहिए। तो इसे हाथों से मलते हुए हम धीरे धीरे तैयार करेंगे और पानी हल्का हल्का ऐड करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारे डो रेडी हो गए हैं। इसको आप हाथों से इस तरीके से पुश करते हुए डो को तैयार करेंगे। तो डो हमारे रेडी हो गए। ये बहुत ही झटपट और इंस्टेंट बनने वाली रेसिपी है। तो ये हमने डो तैयार कर लिया है। अब इसके साथ ही हम इसकी गोलियां तैयार कर लेंगे। छोटी छोटी हम गोली बना लेंगे इसके। इस तरीके से हम साइज आप जैसा रखना चाहें, जितना छोटा जितना बड़ा, उस तरीके से। जैसे हमने ये काटी और इसको इस तरीके से हाथों से, इसमें सूखे आटे लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये खुद से हो जाते हैं। आप देख रहे हैं मेरे हाथों में चिपक नहीं रहे हैं। अगर आपको लगे, क्योंकि डो ही इस तरीके से तैयार होता है ये, तो ये हाथ में चिपकते नहीं है। इस तरीके से हम सारे डो से हम ये गोली की तरह तैयार कर लेंगे, लड्डू तैयार कर लेंगे छोटा छोटा।
तो फ्रेंड्स, ये हमने जो हमने स्टफिंग तैयार करी थी डो से हमने ये लड्डू बना लिए है। अब हम इस लड्डू को तल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमने कढ़ाई रख दिया है तेल गर्म होने के लिए और हम अब इन सारे लड्डुओं को इसमें तल लेंगे। आंच मीडियम होना चाहिए। हम ये सारे लड्डुओं को इसमें तल लेंगे। डीप फ्राई करना है, आंच मीडियम होना चाहिए, नहीं तो ये ऊपर से पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और ये डालने के बाद इनको आप जस्ट कुछ सेकेंड बाद आप इन्हें हल्का हल्का हिला दें, जिससे ये आपस में चिपके ना, इस तरीके से। और इसे आप गोल्डन ब्राउन कर लें। 2 से 3 मिनट टाइम लगेंगे इसे फ्राई होने में। आपको ये देखते रहना है कि एक साइड अगर ब्राउन हो जाता है तो आप इसे दूसरे साइड पलट लें। आप देख रहे हैं ये इस तरीके से अगर एक साइड हो गया हो तो हम सारे, ये हल्का ब्राउन हुआ है तो इसे हम थोड़ा सा फिर और इसे हम पकने देंगे। उसके बाद हम इसे सारे पलटेंगे। सारे लड्डुओं को अच्छे से आप गोल्डन ब्राउन कर लें। अब हम देख रहे हैं, हम इसे पलट कर चेक कर लेंगे। ये देख रहे हैं ये हो चुका है। तो हम इस तरीके से सारे एक एक करके हम पलट लेंगे इस तरीके से, क्योंकि हमें ज़्यादा जलाना भी नहीं है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। तो हम इस तरीके से सारे पलट लेंगे। हम इस तरीके से आप देख रहे हैं सारे गोल्डन ब्राउन हो रखे हैं। तो अब दूसरी साइड की बारी है। बस हम कुछ मिनट वेट करेंगे और दूसरी साइड भी हो जाएगा, तो हम बर्तन में निकाल लेंगे। ये आप देख रहे हैं ये हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। और फ्रेंड्स, ये इनके साइज भी तलते समय थोड़े बड़े हो जाते हैं, तो आप ये लोई आप अपने अकॉर्डिंग ही बनाएं, ज़्यादा बड़ा ना ही रखें तो बेटर होगा। ये देख रहे हैं ये हो गए। अब हम इसे बर्तन में निकाल लेंगे, क्योंकि हमारे ये लड्डू बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुके हैं। तो इन सबको हम निकाल लेंगे।
ये सारे हम निकाल। सेकेंड स्टेप है, हमने बर्तन लिया है और इसमें हम अब पानी ऐड करेंगे एक कटोरी, और इसी के साथ साथ हम चीनी भी ऐड कर देंगे और इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसकी चाशनी तैयार करनी है हमें। तो हम इसकी चाशनी तैयार कर लेंगे। इसमें हम चुटकी भर, अगर आप चाहें तो इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं, वरना उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं इसमें चीनी में उबाल आ गया है और चीनी की चाशनी हमारी तैयार हो गई है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें इन लड्डू को डाल देना है। हम इन लड्डुओं को इसमें डाल देंगे। इस तरीके से हम सारे गोलियों को इसमें ऐड कर देंगे। इसमें हमने ऐड कर दिया है। तो ये देखिए, हमने इसमें लड्डू डाल दिए हैं और ये गैस अब हम बंद कर देंगे। और अब इस लड्डू को, ये गर्म नहीं खाया जाता है, इसे आप निकाल कर फ्रिज में रख दें, इसको ठंडा होने के बाद खाएं तो ये ज़्यादा टेस्टी होता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी मीठी गोली या यूँ कहें मीठी लड्डू हमारी तैयार हो गई है। आप इसे अपने घर में ट्राई एक बार कर सकते हो। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है और झटपट भी आपको बनाने में टाइम भी नहीं लगेगा, तो इसे आप एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे और भी ऐसे सिंपल एंड टेस्टी एंड झटपट बनने वाली रेसिपी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।